स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल BANKINGCAREER पर। मेरा नाम उमेश यादव है। दोस्तों, आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट मैसेज है। मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप दो मिनट इस video को सुनिएगा। IBPS RRB pre exam को लेकर के आप में से बहुत सारे कैंडिडेट जो है रेडी हैं। कुछ कैंडिडेट चाह रहे हैं कि एग्ज़ाम नहीं हो, एग्ज़ाम पोस्टपोन हो जाए, क्योंकि कोरोना के बीच में जो है एग्ज़ाम हो रहा है उसको लेकर के डर रहे हैं। कुछ कैंडिडेट को जो है transportation का प्रॉब्लम है, वो एक स्टेट से जो है दूसरे स्टेट में जाने को प्रॉब्लम है, तो वो कैसे जा पाएंगे इसको लेकर के डर रहे हैं। दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसमें आपने ऑब्जर्व किया होगा कोरोना के नाम पर जो है पॉलिटिक्स हो रही है। इसमें किसका नुकसान हो रहा है, किसी और का नुकसान नहीं हो रहा है, आप ही सबका नुकसान होने वाला है। क्योंकि अगर एग्ज़ाम जो है अगर वो एक वन मंथ या टू मंथ आपको जो है पोस्टपोन हो भी जाता है तो इसकी क्या गारंटी है कि कोरोना का केस जो है कम हो जाएगा और फिर से सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा और एग्ज़ाम होने लगेगा। आप सब लोग जो है आपके सामने जो है SBI Clerk का आप एग्जाम्पल देख रहे हो, आप कितने दिनों से जो है वेट कर रहे हो रिजल्ट का, लेकिन अभी तक रिजल्ट नहीं आ रहा है। अगर IBPS RRB का प्री का एग्ज़ाम जो है पोस्टपोन हो गया तो इसकी क्या गारंटी है कि एक महीना, दो महीना या तीन महीने के बाद जो है डेट आ जाए। दोस्तों, आप सब लोग जो है पॉलिटिक्स हो रही है कोरोना का नाम पर, इसको आप समझा करो। वेस्ट बंगाल के जो कैंडिडेट हैं, आप में से बहुत सारे कैंडिडेट पूछ रहे हैं कि सर लॉकडाउन हो गया है, बारह सितंबर तक हम लोग कैसे जो है एग्ज़ाम सेंटर पर जा पाएंगे। दोस्तों, आप लोग चिंता मत कीजिए, जब अपना एग्ज़ाम होगा उसको लेकर के जो है आप सभी को जो है छूट मिलेगी, आप लोग जो है एग्ज़ाम सेंटर पर जा सकते हैं। जो भी इसके रिगार्डिंग जो है सेंटर जो है गाइडलाइन जो है जारी करेगा उसको जो है स्टेट को जो है फॉलो करना पड़ेगा। तो आप में से जितने सारे वेस्ट बंगाल के कैंडिडेट हैं, मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग अभी जो है अच्छे से जो है प्रिपरेशन पर फोकस कीजिए। आप लोग जो है लॉकडाउन जो एक्सटेंड हुआ उस पर ध्यान मत दीजिए। और बाकी सभी कैंडिडेट से मेरा रिक्वेस्ट है, आप सबसे मेरा, आप सभी को मेरा एडवाइस है कि आप लोग जो है अभी से जो है अच्छे से प्रिपरेशन करके जो है जॉब ले लीजिए, क्योंकि आने वाले टाइम में जो है कोई भी गारंटी नहीं कि एक महीना दो महीना अगर एग्जाम जो है पोस्टपोन हो जाएगा तो फिर से उसका डेट आ जाए जल्दी से, कोरोना का केस जो है जल्दी से ख़त्म हो जाए, ऐसा नहीं होने वाला है। कोरोना का नाम पर जो है बहुत सारी चीज़ें जो है हो रही है, इसको आप लोग ध्यान मत दीजिए। अभी आप लोग अच्छे से जो है प्रिपरेशन कीजिए। बारह सितंबर से अपना एग्ज़ाम स्टार्ट हो रहा है। आज सभी लोग जो है बहुत सारे कैंडिडेट आप में से सुबह से पूछ रहे थे कि सर एग्ज़ाम जो है पोस्टपोन होगा क्या, अलग-अलग जो है उनको न्यूज़ मिल रही थी। इसके रिगार्डिंग मैं ऑफिशियल जो है मैं आप सभी को कॉल करके सेकेंड टाइम मैंने कॉल किया था, जो भी इन्फॉर्मेशन मिला था मैं आप सबको जो है शेयर कर दिया था। इवन जो आपका टोल फ्री नंबर है मैंने आप सबको जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी जो है आपको प्रोवाइड किया था कि आप भी जो है कॉल करके पूछ सकते हैं। कुछ कैंडिडेट बोल रहे थे कि सर आप जो है, अ, कैंडिडेट के जो है सपोर्ट में नहीं है। मैं आप सभी के सपोर्ट में हूँ, लेकिन मैं ये नहीं चाह रहा हूँ कि एग्ज़ाम जो है पोस्टपोन हो जाए और बहुत सारे कैंडिडेट जो है कुछ दिनों से प्रिपरेशन करते आ रहे हैं, एक साल दो साल से प्रिपरेशन करते आ रहे हैं, उनका नुकसान हो या आप सभी का नुकसान हो। मैं चाह रहा हूँ कि एग्ज़ाम जो है हो, मेरा ऐसा मानना है कि एग्ज़ाम होता तो बहुत अच्छा रहता आप सभी के लिए, लेकिन जो भी होगा ऑफिशियल होगा। अभी जो भी इन्फॉर्मेशन मिल रही है जिस जितने सारे सोर्सेज से एग्ज़ाम जो है हंड्रेड परसेंट होने वाला है, तो आप सब लोग जो है एग्ज़ाम पर फोकस कीजिए, बाकी सभी न्यूज़ पर फोकस मत कीजिए। आप सब लोग अपने चैनल से जुड़े रहिए। मेरा यही मैसेज आप सबको देना था। आपको कोई इंपॉर्टेंट अपडेट होगा तो मैं आप सभी को प्रोवाइड करूँगा इसके रिगार्डिंग। दोस्तों thank you so much, God bless you.